Hello hello mic check. नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं कि सब लोग अच्छे होंगे, ठीक ठाक है। आज जो हम आपको पढ़ा रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के लिए ऑर्गेनिक का ये संरचना आपको पूछे जाते हैं। अक्सर आपके एग्जाम में ये स्ट्रक्चर जो है, जिसको हम लोग संरचना बोलते हैं, संरचना आपको पूछे जाते हैं कि संरचना आप कैसे बनाओगे। तो हम लोग सबसे पहले एल्केन को पढ़ेंगे, एल्केन की संरचना को हम लोग कैसे बनाएंगे। तो आप लोग भी हेडिंग बना लेंगे एल्केन का, ध्यान से समझना और सुनना कि एल्केन का तो आप जानते होंगे जनरल फार्मूला अगर कहेगा कोई जी एफ तो बोलना C N H two N plus two होता। जी एफ माने गर्लफ्रेंड ना बोलना, जी एफ माने क्या होता है, जनरल फार्मूला, सामान्य सूत्र। शुरू से अंत तक देखना, संरचना बनाने आ जाएगा आपको पक्का। जनरल फार्मूला जिसको हम लोग हिंदी में सामान्य सूत्र कहते हैं, C N H two N plus two होता है। और यहाँ एन का मान एक रखो, दो रखो, तीन रखो, डॉट डॉट डॉट, यहाँ एन का मान होता है। अब एन का मान रखेंगे, मेरा फार्मूला बनते चला जाएगा, बनते चला जाएगा। अब जब एन का मान भाई साहब जरा एक रखते हैं, तो जब एन का मान एक रखोगे तो देखो फार्मूला क्या होगा, सी वन, हाइड्रोजन कितना होगा, दो का दो और जोड़ दो कितना हो गया, चार। और कुछ वर्ड रूट है, वर्ड रूट आपको स्पेशल याद करवा रहा हूँ। वर्ड रूट, वर्ड रूट क्या है भैया, अगर एक कार्बन रहेगा ना तो बोलना मिथ, दो रहेगा तो बोलना ईथ, तीन रहेगा ना तो बोलना प्रोप, चार रहेगा ब्यूट, बट नहीं पढ़ देना, पांच रहेगा पेंट, समझ रहे हैं। एक के लिए मीथ, दो के लिए ईथ, तीन के लिए प्रॉप, चार के लिए ब्यूट, पांच के लिए पेंट। बोलो तो एक के लिए मीथ, दो के लिए ईथ, तीन के लिए प्रॉप, चार के लिए ब्यूट, पांच के लिए पेंट, इस तरह से। यहाँ पर कार्बन देखो एक है तो हम लोग वर्ड रूट लगाएंगे मीथ, और इसमें जोड़ देना है एन, तो मीथ जोड़ एन बराबर हो गया मीथेन। तो मीथेन का फॉर्मूला हो गया साथियों सी एच फोर। क्या हो गया, सी एच फोर जो है ये मीथेन का फॉर्मूला हो गया, मीथेन का ये सूत्र हो गया सी एच फोर। याद रखना सी एच फोर किसका फॉर्मूला हुआ, ये मीथेन का फॉर्मूला हुआ। और जब इनका संरचना कहेगा बनाओ कि इसका संरचना कैसे बनाओगे, तो कार्बन लेना एक, चूंकि कार्बन की वैलेंसी चार होता है, चार से ज़्यादा नहीं होता। कार्बन मैक्सिमम चार बॉन्ड तक ही बना सकता है, उससे ज़्यादा बॉन्ड नहीं बनाएगा। तो कार्बन को चार बॉन्ड दे दो, एक दो तीन चार, यहाँ हाइड्रोजन, यहाँ हाइड्रोजन, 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 हो गया मीथेन का संरचना। एन बराबर जब साथियों दो रखोगे, तो जब एन बराबर दो रखोगे तो हो जाएगा formula C two एच हो जाएगा दो दूना चार दो छः, सी टू एच सिक्स। कैसे आया? इसमें रखे C N H two N plus two में एन के जगह पे हम लोगों ने दो रखा तो सी टू हो गया, हाइड्रोजन हो गया दो दूना चार, और चार में दो जोड़ोगे कितना होगा छः, दो कार्बन है हो गया ईथ, ईथ में जोड़ दिए एन तो हो गया इथेन। अब इथेन का संरचना बनाना है तो इथेन में टोटल कार्बन कितने हैं? दो, दो कार्बन दे दियो। एन का मतलब होता है सिंगल बॉन्ड। एक बात और जानना, अगर कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड है तो समझ जाएंगे एन है, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है तो समझ जाएंगे इन है, और कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड है तो समझ जाएंगे आइन है। तो एन इन आइन, क्या बोलेंगे? एन इन आइन, क्या बोलेंगे? एन इन आइन। तो यहाँ एन है साथियों, तो कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड लगा दिया। अब इस कार्बन को एक बॉन्ड है, एक दो तीन, तीन लगाओगे, एक यहाँ है चार, तो हाइड्रोजन हाइड्रोजन हाइड्रोजन। इस कार्बन को भी एक बॉन्ड है तो तीन हाइड्रोजन लगेगा, हाइड्रोजन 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 होगी। जैसे मान लो आपको एक क्वेश्चन दिया और कहेगा कि संरचना बनाओ, कैसे बनाओगे? थोड़ा सा बैकग्राउंड मैं चेंज कर लेता हूँ, ये बैकग्राउंड थोड़ा अच्छा मुझे नहीं लग रहा है। चलो अब एन का मान भैया, अगर हम एन का मान पाँच नहीं लिया रहेगा, आपको सीधा कहेगा सी फाइव एच ट्वेल्व, जिस, जिसका नाम है पेंटेन, पांच कार्बन है पेंट, सिंगल बॉन्ड एन, कहेगा संरचना बनाओ तो टोटल पांच कार्बन देना, एक दो तीन चार और एक इधर दे देता हूँ पाँच। एन का मतलब सिंगल बॉन्ड होता है, सब जगह सिंगल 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 हो गया। अब इस कार्बन को एक बॉन्ड है तो तीन हाइड्रोजन लगा देना, इस कार्बन को दो बॉन्ड है दो हाइड्रोजन लगा देना, इस कार्बन को भी दो बॉन्ड, अ, लगा देना, क्योंकि दो है, एक इधर है एक इधर है, दो था दो लगेगा। इसको बोलो कितना है, दो है दो लगेगा, इसको एक है तीन लगेगा, हो गया। यही संरचना है पेंटेन का। और ये पिछले बार एग्जाम में पूछा गया था कि पेंटेन का संरचना बनावे, हाँ लिखे, तो पेंटेन का संरचना यही है, या इसी को कोई ऐसा भी लिखेगा तो भी सही होगा। कैसा? तो देखो कार्बन एक है, हाइड्रोजन है एक दो तीन, इस कार्बन से तीन हाइड्रोजन, फिर बीच में सिंगल बॉन्ड, इस कार्बन से दो हाइड्रोजन, फिर बीच में सिंगल बॉन्ड, इस कार्बन से दो हाइड्रोजन सिंगल बॉन्ड, फिर कार्बन दो हाइड्रोजन, फिर सिंगल बॉन्ड, एक कार्बन तीन हाइड्रोजन, ये भी दे सकते हैं। तो ये दो संरचना। तो बता भैया, एल्केन का अगर जनरल फार्मूला कोई आपसे पूछेगा तो बोलना C N H two N plus two होता है, और उसके अलावे एन का मान जो है आप एक से लेना, एक दो तीन करना, उसके बाद वर्ड रूट मैंने आपको रटवाया, एक रहेगा तो मीथ, दो रहेगा तो इथ, तीन रहेगा तो प्रॉप, चार रहेगा ब्यूट, पाँच रहेगा पेंट, छः रहेगा हेक्स, इस तरह से। एन का मतलब सिंगल बॉन्ड, और कार्बन को टोटल चार बॉन्ड देना है, चार से ज़्यादा बॉन्ड नहीं देना है, समझ गए, चार से ज़्यादा बॉन्ड नहीं देना है। और कार्बन की वैलेंसी हाइड्रोजन पूरा करेगा क्योंकि हाइड्रोकार्बन है, तो समझ रहे हैं, इस तरह की संरचना आपको बना लेना है। तो इसी तरह का वीडियो हम आपके लिए लगातार लेकर आते रहेंगे। बस आपको क्या करना है, देखिए देखो क्या है, अभी जो आपके एग्जाम में ध्यान दीजिए, कहते हैं ना आपके एग्जाम में बहुत कम समय बचे हैं और 2025 में आप एग्ज़ाम दोगे और हमारा बेस्ट प्रयास रहेगा, हमारा बेस्ट जो आपको दिया जाएगा और आपको भी अपना बेस्ट देना है। आप अपना बेस्ट दोगे तो ही हम लोग मिलजुल के काम करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा नंबर गेन करेंगे। और हमेशा जनरल से जनरल स्टूडेंट का ये टेंडेंसी रहेगा कि 80 परसेंट तो आए ही आए, और जिसका ख्वाब है कि हमको 80 प्लस परसेंट आए वो टॉपर बनने के लिए सोचिए। अभी आप अगर स्मार्ट तरीके से पढ़ाई करेंगे, एकदम कहते हैं ना, जेब में गांधी हो या ना हो, दिल में आंधी ज़रूर होनी चाहिए। अगर आपके दिल में आंधी होगा तो आप टॉपर बन सकते हैं, आपको 80 परसेंट मार्क टोटल आ सकता है, आप Chemistry में 90 प्लस स्कोर कर सकते हैं, है कि नहीं है? ट्वेल्थ वाले, टेंथ वाले तो फिजिक्स Chemistry बायोलॉजी मिला के पूछा जाता है 80 नंबर का, समझ गए ना। तो हमारा हमारा फोकस रहेगा 2025 एग्जाम के लिए। और आप लोग जो लोग चैनल में नए हैं ना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। अभी तो शुरुआत है, आगे आगे देखा होता है क्या, समझ गए। चलिए आज इतने ही रहने दीजिए, फिर मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। जय हिंद, बाय बाय। लगातार एकदम चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसको शेयर कर दीजिएगा एक दूसरे से, और सब लोग अपना अपना जो है जो भी चीज़ बता रहे हैं उसको आप कॉपी में नोट डाउन करते रहिएगा, लिखते रहिएगा, ठीक है। सब लोग से आशा एवं नम्र निवेदन है, भाई लोग खूब मन से पढ़िए, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद।